देखिए, सोमवार को किशनगंज थाना पुलिस को एक सूचना मिली थी कि नौसर घाटी के घाटी पर एक फैक्ट्री है, मेसर्स राजेंद्र कुमार अनिल कुमार राका नाम से।
Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9.
इस फैक्ट्री के इस फैक्ट्री पर तकरीबन पंद्रह मजदूर हैं। मजदूर यहाँ पर आज फैक्ट्री में काम करने के लिए आए थे। गोटे का गोटे का यहाँ पर काम किया जाता है और इसकी सूचना जब पुलिस को मिली थी तो पुलिस के दल ने यहाँ पर आकर कार्रवाई शुरू की, छापा मारा है यहाँ पर आकर और यहाँ पर तमाम मजदूर मौके पर ही मौजूद मिले हैं। मजदूर यहाँ पर फैक्ट्री की सफाई करते हुए नजर आए थे। उसके साथ साथ पुलिस को एक सूचना ये भी मिली थी कि इसी फर्म की एक और जगह पर इस वक्त काम चल रहा है, लेकिन जब पुलिस ने नौसर घाटी स्थित इस फैक्ट्री के ऊपर छापा मारा है तो उसी की सूचना सूचना के बाद में दूसरी जगह से जो मजदूर थे वो वहाँ से गायब हो गए, फरार हो गए। पुलिस ने आगामी कार्रवाई शुरू कर दी है, लेकिन एक बड़ा सवाल ये भी था कि आखिर इतने सारे लोग फैक्ट्री तक कैसे पहुँचे हैं। टू व्हीलर्स जो गाड़ियाँ फैक्ट्री के मजदूर लेकर आए हैं, फैक्ट्री के मालिक लेकर आए हैं, वो यहाँ पर लेकर कैसे पहुँचे हैं। तो इस पर जब हमने ज़्यादा जानकारी पुलिस से ली तो हमको ये जानकारी प्राप्त हुई है कि ये लोग जो हैं, तमाम मजदूर जो हैं, ये मुख्य सड़कों से फैक्ट्री तक नहीं आते हैं। ये लोग जो सकरी गलियाँ हैं उस गलियों गलियों से होते हुए फैक्ट्री तक पहुँचते हैं और इसीलिए मुख्य सड़क पर जहां पुलिस तैनात है वहां पर इन लोगों को पुलिस का सामना नहीं करना पड़ता है। अब लॉकडाउन की स्थिति है और लॉकडाउन को तोड़ने का काम आ, इस फर्म ने किया है, फैक्ट्री के मालिक ने किया है। गोटे का इनका अजमेर के अंदर व्यापार है। इस फर्म के ऊपर अब पुलिस आगे की कार्रवाई कर रही है। पुलिस ने स्पष्ट कर दिया है कि अगर इस तरीके से कोई भी लॉकडाउन और धारा एक सौ चवालीस कानून को तोड़ने की कोशिश करेगा तो उसके ऊपर सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। फिलहाल किशनगंज थाना पुलिस ने इस पूरे मामले के ऊपर मुकदमा दर्ज कर लिया है।
गश्त के दौरान हमारे को सूचना मिली थी कि पुष्कर रोड पे नौसर के नौसर के घाटी के में एक जो गोटा फैक्ट्री और जो पत्तल ढोने की फैक्ट्री है उसमें अभी भी लेबर काम कर रही है और उन्होंने लॉकडाउन की पालना नहीं की है तथा वो एक ही कमरे में झुंड बना के काम कर रहे हैं। इस इतला पर हमारे थाने से स्टाफ भेज के स्टाफ भेज के और वहाँ पे मालूमात कराया तो पता चला कि वहाँ पे दो फर्म है, जो एक तो है सुगनचंद रतनलाल प्राइवेट लिमिटेड और एक है राजेंद्र कुमार अनिल कुमार जैन की जो फर्म थी, उनमें दोनों में काम चल रही थी और तेईस लेबर वहाँ पे काम कर रही थी। इस पर हमने लॉकडाउन के उल्लंघन की, संक्रमण फैलाने की संभावना और इस पर कार्रवाई करते हुए मुकदमा दर्ज करने की कार्रवाई की जा रही है।